के अपने YouTube चैनल स्टडी मोशन में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज है 15 जुलाई और 15 जुलाई 2020 को लेकर मैंने कुछ करंट अफेयर को रखा है। तो फ्रेंड्स, आते हैं कल के सवाल पर। कल का सवाल कहता है, वैश्विक रियल एस्टेट पारदर्शिता सूचकांक में चौंतीसवां स्थान पर निम्न में से किस देश को रखा गया है? तो फ्रेंड्स, भारत को चौंतीसवां स्थान पर रखा गया है। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं, प्रत्येक दिन एक क्वेश्चन पूछा जाता है लास्ट में, तो आज भी एक क्वेश्चन लास्ट में रखा गया है, तो आप लोग लास्ट तक बने रहें। तो फ्रेंड्स, आते हैं आज के पहले सवाल पर। तो फ्रेंड्स, उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन प्रेस कर लें। फ्रेंड्स, आते हैं पहले सवाल पर। तो पहला सवाल कहता है कि केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक निम्न में से कौन सा देश वित्तीय वर्ष 2019-20 के दौरान भारत का शीर्ष व्यापारिक भागीदारी बना हुआ है? तो फ्रेंड्स, अमेरिका शीर्ष व्यापारिक भागीदारी बना हुआ है। फ्रेंड्स, बता दूं, यह लगातार दूसरा वित्तीय वर्ष है जब संयुक्त राष्ट्र अमेरिका भारत का शीर्ष व्यापार भागीदारी बन गया है। वित्तीय वर्ष 2018-19 में संयुक्त राज्य अमेरिका भारत के शीर्ष व्यापारिक भागीदारी बनने के लिए पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना से आगे निकल गया था, जो दोनों देशों के बीच लगातार बढ़ रहे आर्थिक संबंधों का संकेत देता है। अमेरिका और भारत के बीच एक संभावित ट्रेड डील पर बातचीत चल रही है। तो फ्रेंड्स, आते हैं दूसरे नंबर के क्वेश्चन पर। तो दूसरा नंबर का क्वेश्चन कहता है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने रोको टोको अभियान की घोषणा की है? तो फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश राज्य ने इस योजना की घोषणा की है। मध्य प्रदेश सरकार ने आगामी दिनों में रोको टोको नाम के एक अभियान शुरू करेगी। यह अभियान उन लोगों पर केंद्रित होगा जो मध्य प्रदेश राज्य में मास्क नहीं पहन रहे हैं। राज्य में रोको टोको अभियान को चुनिंदा संगठनों द्वारा स्वेच्छा से चलाया जाएगा। चूँकि राज्य भर में सार्वजनिक स्थानों पर मास्क पहनना अनिवार्य कर दिया गया है, इसलिए इस अभियान के तहत स्वयंसेवकों और उन लोगों को मास्क प्रदान करने का काम सौंपा जाएगा। तो फ्रेंड्स, आते हैं आज के तीसरे नंबर के सवाल पर। तीसरा नंबर का सवाल कहता है, भारतीय रेलवे ने निम्न में से कब तक रेलवे को ग्रीन रेलवे बनाने की घोषणा की है? तो फ्रेंड्स, साल 2030 तक रेलवे को ग्रीन रेलवे बनाने की घोषणा की है। रेलवे ने 2030 तक विभिन्न उपायों को अपनाकर अपने कार्बन उत्सर्जकों को शून्य पर पूरी तरह हरित होने का लक्ष्य निर्धारित कर लिया है। रेलवे ने इस पहल के तहत रेल लाइनों के विद्युतीकरण, ऊर्जा दक्षता सुधारने और ऊर्जा स्रोतों का इस्तेमाल करने जैसे उपाय अपनाए जाएँगे। रेलवे ने बड़ी लाइन के सभी मार्गों का दिसंबर 2023 तक विद्युतीकरण करने का भी लक्ष्य निर्धारित किया है। तो फ्रेंड्स, आते हैं चौथे नंबर के क्वेश्चन पे। चौथा नंबर का क्वेश्चन कहता है, सरकार की तरफ से जारी ताज़ा आंकड़ों के अनुसार जून 2020 में खुदरा महँगाई दर निम्न में से कितने प्रतिशत पर पहुँच गई है? तो वह है 7.87 प्रतिशत पर। सरकार द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार पिछले महीनों में खाद्य मुद्रास्फीति बढ़कर 7.87 परसेंट हो गई है। पिछले साल जून महीने में उपभोक्ता मूल्य सूचकांक आधारित महँगाई दर 3.18 प्रतिशत थी। सांख्यिकी एवं कार्यक्रम क्रियान्वयन मंत्रालय ने एक विज्ञप्ति में कहा है कि मुद्रास्फीति का आंकड़ा कोरोना वायरस महामारी के कारण पाबंदियों की वजह से सीमित संख्या में बाजारों से एकत्रित आंकड़ों पर आधारित है। सरकार ने कोरोना वायरस महामारी के रोकथाम के लिए लॉकडाउन के कारण अप्रैल और मई का पूरा सीपीओ आंकड़ा जारी नहीं किया है। तो फ्रेंड्स, आते हैं आज के पाँचवें नंबर के सवाल पे। तो पांचवा नंबर का सवाल कहता है, किस दिग्गज हॉकी खिलाड़ी को मोहन बागान लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से हाल ही में सम्मानित किया गया है? तो वो हैं अशोक कुमार जी। दिग्गज हॉकी खिलाड़ी अशोक कुमार को मोहन बागान फुटबॉल क्लब के स्थापना दिवस पर आयोजित समारोह में लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। फ्रेंड्स, बता दूँ, कोविड नाइन्टीन महामारी के मौजूद स्थिति को देखते हुए इस कार्यक्रम का आयोजन ऑनलाइन किया जाएगा। मोहन बागान दिवस हर साल 29 जुलाई को मनाया जाता है। मोहन बागान ने 1911 में इसी दिन आईएफए शील्ड में ईस्ट यॉर्कशायर रेजिमेंट को दो एक से हराया था। वे खिताब जीतने वाली पहली, पहला भारतीय क्लब बना था। फ्रेंड्स, आते हैं छठे नंबर के क्वेश्चन पर। छठा नंबर का क्वेश्चन कहता है, भारतीय बहुराष्ट्रीय company Reliance Industries Limited R I L कितने लाख रुपए के मूल्य को छूने वाली पहली भारतीय कंपनी बन गई है? तो वो 12 लाख करोड़ रुपए छूने की भारतीय पहली कंपनी मिल बन गई है। रिलायंस यह उपलब्धि हासिल करने वाली पहली पहली बार भारतीय कंपनी बन गई है। कारोबार के दौरान बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पर कंपनी का शेयर 3.64 फीसदी चढ़कर वो एक हज़ार नौ सौ सैंतालीस रुपये पर पहुँच गया है। इसी तरह नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में कंपनी का शेयर 3.70 फीसदी की बढ़त के साथ एक वन एक हज़ार नौ सौ सैंतालीस पॉइंट सेवन जीरो रुपये पर पहुँच गया है। फ्रेंड्स, अब आते हैं सातवें नंबर के क्वेश्चन पे। तो सातवां नंबर का क्वेश्चन कहता है, गूगल के मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ सुंदर पिचाई ने भारत में अगले सात पाँच सात साल में कितने हजार करोड़ रुपए निवेश करने की घोषणा की है? तो वो पचहत्तर हजार करोड़ रुपए की निवेश करने की घोषणा की है। गूगल के मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ सुंदर पिचकारी ने, पिचाई ने भारत में अगले पाँच सात साल में पचहत्तर हज़ार करोड़ रुपए का निवेश करने की घोषणा की है। कंपनी यह निवेश गूगल फॉर इंडिया डिजिटलीकरण कोष के ज़रिए करेगी। फ्रेंड्स, आते हैं आठवें नंबर के क्वेश्चन पे। आठवें नंबर का क्वेश्चन कहता है, उद्योग मंडल फिक्की ने वित्त वर्ष 2020-21 में भारत की सालाना जीडीपी वृद्धि में कितने प्रतिशत की संकुचन का अनुमान ज़ाहिर किया है? तो वो 4.7 तक का प्रतिशत का अनुमान ज़ाहिर किया है। फिक्की के इकोनॉमिक आउटलुक सर्वे में कहा गया है कि दुनिया भर में कोविड 19 के तेज़ी से प्रसार की वजह से पैदा हुए आर्थिक एवं स्वास्थ्य संबंधी संकट के कारण वह अपने पूर्व के अनुमान में भारी संशोधन कर रहा है। उद्योग मंडल ने जनवरी 2020 के अपने सर्वेक्षण में 5.5 फ़ीसदी की जीडीपी वृद्धि का अनुमान ज़ाहिर किया था। फिर आते हैं नब्बे नंबर के क्वेश्चन पे। तो नाइन्थ नंबर का क्वेश्चन कहता है, ईरान ने हाल ही में किस देश को बड़ा झटका देते हुए चाबहार रेल परियोजना से बाहर कर दिया है? तो फ्रेंड्स, वह है भारत को। ईरान ने हाल ही में भारत को बड़ा झटका देते हुए चाबहार रेल परियोजना से बाहर कर दिया है। ईरान ने घोषणा की है कि वह अब अकेले ही इस परियोजना का पूरा करेगा। भारत के लिए ईरान का यह फैसला सामरिक और राजनीतिक तौर पर बड़ा झटका माना जा रहा है। इस परियोजना के तहत ईरान के चाबहार पोर्ट से लेकर जेहदान इलाके तक रेल परियोजना बनाई जानी थी। इस रेल परियोजना को अफ़गानिस्तान के जनरार सीमा तक बढ़ाए जाने की योजना है। फिर सब आते हैं लास्ट और दसवें नंबर के क्वेश्चन पे। तो दसवां नंबर का क्वेश्चन कहता है, हाल ही में केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल द्वारा आयोजित अखिल भारतीय पौधारोपण अभियान में किस केंद्रीय मंत्री ने शिरकत की है? तो वो है अमित शाह जी ने। अमित शाह जी ने इसमें शिरकत की है। केंद्रीय सशस्त्र बल द्वारा आयोजित अखिल भारतीय पौधे अभि, पौधारोपण अभियान में रविवार को गृह मंत्री अमित शाह ने शिरकत की है। केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों के जवानों ने इस अभियान को बढ़ावा देने के लिए छोटे पौधे लगाए हैं। इस दौरान उन्होंने कहा है कि भारत दुनिया की सबसे ज़्यादा आबादी वाली देशों में से एक है। फ्रेंड्स, अब आते हैं आज के सवाल पर जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो फ्रेंड्स, अगर आप अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ नीचे जो आपको रेड बटन दिख रहा है उसको दबाकर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो फ्रेंड्स, आते हैं आज के सवाल पर। तो आज का सवाल कहता है, आयकर विभाग ने कोविड नाइन्टीन के कारण आधार कार्ड और पैन कार्ड को लिंक कराने की अवधि कब तक के लिए बढ़ा दी है? तो नंबर ए का ऑप्शन है 31 मार्च 2021, बी है 31 जुलाई 2021, सी है 23 मार्च 2022 और डी है 31 दिसंबर 2021। तो फ्रेंड्स, आप इस का आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। Thank you.